नमस्कार मित्रो, कुक विद्पोस्पा में आपका स्वागत है तो आज हम बनाने जा रहे हैं गाजर का हलुआ गाजर का हलुआ सर्दियों के मौसम में बहुत ही अच्छा लगता है और जादा तर सरदियों के मौसम में ये बच्चों के पसंद का गाजर का हलुआ हर किसी के घर में बनता है तो चलिए हम टाइम ना बेश्ट करते हुए गाजर का हलुआ बनाना शुरू करते हैं तो गाजर का हलुआ बनाने के लिए हमें चाहिए एक किलो गाजर जो हमने एक किलो गाजर को लेकर अच्छे से धुल लिया है और यह कद्दू कस कर लिये हैं और यहां पर हमने लिया है यह डेट सो ग्राम खोया और यह दो चमच घी देशी और यह एक पाव चीनी और यह कुछ ड्राइफ फूर्ड है कटे हुए और यह दो इलाइची हैं जिसको मैं पावडर बना के और हलुआ में डालूंगी तो अच्छा फ्लिवर आएगा और यहां पर अब हमने गैस पर कडाई को रख दिया है और गैस को ओन किया है और यह जो हमारा दो चमच घी रखा हुआ है इसको मैं इसमें डालती हूं तो दो घी मैंने गणाई में डाल दिया है गी हमारा पिँग गया है अब मैं इसमें गाजर डालूंगी अब ढाल गी हमारा करम गे अब अब हम इसमें काजर को डाल देंगे अब हम इसी तरह से इसको चलाते रहेंगे धीरे धीरे अगर हमारी हलकी कड़ाई है तो हम इसको गैस को लो फ्लेम पर रखेंगे और हमारी अगर भारी कड़ाई है तो हम उसे थोड़ा सा हाई फ्लेम कर लेंगे यहाँ पर हमने इस्टील के कड़ाई लिए यह थोड़ी हलकी कड़ाई है इसलिए हमने इसको गैस को लो फ्लेम पर रखा हुआ है और हम धीरे धीरे इसको इसी तरह से चलाते चलाते इसका पानी सुखाएंगे अब हमारी गाजर यहलकालका पाणी छोड़ रही है तो हम इसको चलाते रहेंगे थोड़ी देर के लिए हम 5-minute के लिए इसको धक देते हैं इस तरब से तो यह हमारा पानी सूँख जाएगा, 5 मिनिट के लिए हमने यह घजर को ढख दिया था तो 5 मिनिट बाद हमारी गाजर कुछ इस प्रकार है है, उसके बाद भी हमें पाणी सुखाने के लिए कुछ Dire चलाना है इसको, क्योंकि गाजर पानी ज्यादा छोड़ती है अब यह लगबग हमारा पानी सुख चुका है गाजर का तो अब हम इसमें चीनी डाल देगे चीनी डालने के बाद भी पानी छोड़ेगी गाजर तो फिर हमें उसे भी सुखाना है देखे अब हम इसमें चीनी डाल रहे हैं यह ए से चलाते रहना है सो ipa थे बस लो पर चलाते हैं दो सोर्य से और सब 봤 ayam अब है द़िये चीम जाना पानी चलाना हैं से ऐसी तरह से आप देख सकते हैं हैं या यह चीनी में डाने से इतना पानी चोड़ तो देखिये हमारे गाजर का पानी अच्छे से सूख गया है और हमारी चीनी भी अच्छे से मेल्ट हो गया है अब हम इसमें खोया मिलाएंगे ये ज़िए हमिने घर में खोया बनाया हुआ है आप हम इसको खोय को मिलाएंगे, बैसे गाजर का अलुगा का होई को क्यों पर बनादा है? आप डूद भी डाल कबना सकते हैं लेकिन ज्यादा एजि से बनाना ज्यादा एजी होता है क्योंके दूद को काफी देर सुखाना पड़ता है हम इसको अच्छी तरह से मिला देंगे, देखिए हमारा गाजल का हलुआ तयार हो गया है, कापी अच्छा लग रहा है देखने में, बड़ी अच्छी खुस्बू भी आ रही है, खोया देखिए अच्छी से मिक्स हो गया है, अब हम इसमें ड्राइफूट डालेंगे, हम इसम हमने ड्राइफूट डाल दिये हैं इसमें, इसको फिर से मिक्स कर देंगे, और हलुआ में तो बहुत अच्छी खुस्बू आने लगी है, बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में, तो अब हम गैस को बंद करते हैं, हमारा हलुआ ये बन के तियार हो गया है, अब हम गै को साल देते हैं, जिससे हमारा बहुत अच्छा फ्रिवर ऐगा हलुए में, अब हमारा हलुआ ये बिल्कुल रेडी हो चुका है, अब हम इसको प्लेट में निकाल ले makers अब हम सर्व करने के लिए हलुआ के लिए लेन निकाल लेते हैं, तो हलुआ बिलकुल रेडी है और हम हम इसको सर्व करने के लिए गार्निस करेंगे ड्राइफूट से तो ड्राइफूट डालने के बाद हमारा हलुआ बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में और खाने में भी उतना ही टेस्टी होगा जितना देखने में अच्छा लग रहा है तो आप भी अपने घर में प्रवाद